भाजपक की केंद सरकार के 8 वर्ष पूरे होने पर लगता जाकरुपता की संदेश देनी के निकाम किया जा रहा है मुरादबाद में भारती जनता पार्टी युवा मोर्चा द्वारा एक मोटर साइकल रेली का आयोजन कराये गया केत्र की सत्ता में मोदी सरकार के 8 साल पूरे हो गए हैं पिया मोदी ने 30 मई 2019 को अपने दूसरे कारिकाल की शपत ली थी वे पहली बार 26 मई 2014 को भारत के प्रधान मंत्री बने थी केंदर में अपनी सरकार के आठ साल पूरे होने पर भाजपा यवा मोचा के दरजनों कारेकरताओं ने धक्का से बाइकराली निकाली रैली का शुभाराम महानगर अध्यक्ष धर्मेंद्र नात्मिश्रा और भाजपा यवा मोचा के छेत्रे उपाध्यक्ष वीनस शर्मा ने हरी जंडी दिखा कर किया रैली का शुभाराम मुरादबाश शहर के रुधानमत्री अवास योजना धक्का से शुरू करके मंडी समिती से चौधरी चरण सिंग्चौक, काशिराम गेट, काशिराम योजना से सोनकपूर फ्लाय ओवर और सोनकपूर स्टेडियम से पीली कोठी जन्नेगम काराले के स्मा शर्मा ने कहा कि नरेंडर मोदी सरकार के आठ वर्ष पूरे होने एवं आज़ादी के अमरत महुतसफ के उपलक्ष में एक जून से चौधा जून तक चलने वाले महा अभ्यान में विकास तीर्थ बाइक रैली निकाली जा रही है इसके साथ ही उत्तरप्रदेश सरकार कारियों को भी जन जन तक पहुचाने के उदेश से रैली निकाली गई है इस मौके पर भाजपा यवा मोचा के जिला धक्ष अभिशेक चौबेश, जिला महामंतरी गुर्दू सैनी, मीडिया प्रभारी दीख्षांत चौधरी, सिधार्थ चौधरी आधी तमाम भाजपा यवा मोचा के कारकर ता मौचुद रहे आज विकास तीरत यात्रा के उसमें रैली निकाली जा रही है, योगी जी का जो विकास कर रहे हैं, युवा मोचा उसमें जागुपता का काम कर रहा है सबी मोचाओं को कुछ न कुछ काम दिया गया है, क्योंकि एक सब्ताई करीकरम हमारे चलना है विकास को लेकर, इसी उसमें युवा मोचा जो है, आज अपनी बाइक रैली निकाल रहे है और ये पूरे उत्तर प्रदेश में एक साथ बाइक रैली का आज पच्वी उत्तर प्रदेश में एक साथ बाइक रैली निकाली जा रही है योगी जी के काम को जागुद करने के लिए जन जन तक पहुचाने के लिए आम आदमी तक उसकी पहुचे उसके लिए युवा मोच्चा पाइक रहनी का है